Hello everyone, welcome to Commerce Room. This is Priya here, your educator. तो students, हम Indian contract act 1872 के ऊपर बात कर रहे हैं। टू थ्री लेक्चर्स आपको ऑलरेडी प्रोवाइड किए हैं मैंने, जिसमें हमने कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पढ़ा है, वैलिड CONTRACT क्या होता है, उसके एसेंशियल्स क्या है, very important topic, essential elements of a valid contract, and then उसके बाद हमने काइंड्स ऑफ CONTRACT के ऊपर बात करी है। तो जितने भी हमारे एसेंशियल्स होते हैं वैलिड CONTRACT के लिए, जैसे offer and acceptance, consideration, capacities parties की, है ना, ये सारी की सारी चीज़ें आपको डिटेल में पढ़नी है। तो जो हमारे B.Com students हैं जो कि पढ़ रहे हैं, अ, लॉ बहुत ही बेसिक से, थोड़ा बहुत जो भी, जो भी उनको करवाया जाता है, तो आपको बता दूं कि आपको सारे के सारे जो, अ, कंस-, अ, बताए गए थे एलिमेंट्स आपको चैप्टर वाइज पढ़ने हैं। आपके सिलेबस में जो भी यूनिट बताए गए आपको चैप्टर वाइज रीड करने हैं सारे। तो सबसे पहले हमारे पास आता है OFFER AND ACCEPTANCE का। पहले OFFER होती है फिर एक्सेप्टेंस होती है। तो आज हम OFFER के बारे में बात कर रहे हैं, जिसको हम प्रपोजल भी कहते हैं। Section 2 subsection A Indian contract act में बताई गई है OFFER की डेफिनेशन, प्रपोजल की डेफिनेशन की क्या होती है। जब एक पर्सन अपनी विलिंगनेस को बताता है किसी को कोई काम करने के लिए या किसी को कोई काम रोकने के लिए, और साथ में उसकी असेंट भी लेना चाहता हो, उसको हम बोलते हैं प्रपोजल। OFFER देना किसी को किसी चीज़ के लिए बोलना, वो ये काम करे, ये एक्ट करे या ये एक्ट ना करे, तो वो क्या कर रहे हैं, OFFER कर रहे हैं, प्रपोजल कर रहे हैं। डेफिनेशन क्या कहती है, when a person signifies to another his willingness to do, जब वो अपनी सिग्निफिकेंस को बताता है, अ, विलिंगनेस को बताता है, विलिंगनेस ही बोला था मैंने, सॉरी जो भी बोला था ध्यान ही नहीं था मेरा, विलिंगनेस को बताता है कि ये काम करना है या एब्सटेन फ्रॉम डूइंग एनीथिंग, किसी चीज़ को, किसी काम को करने के लिए रोकता है और उसकी असेंट लेना चाहता है कि क्या सामने वाला भी उस एक्ट को करेगा या नहीं करेगा उसके कहने पे, तो वो जो OFFER दे रहा है उसको हम OFFER बोलते हैं, उसको हम एक्सेप्टेंस बोलते हैं। वो जो अपनी विलिंगनेस को बता रहा है, विलिंगनेस को बता रहा है, उसको OFFER बोला जाता है, उसको प्रपोजल बोला जाता है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अब डेफिनेशंस का एनालाइज करते हैं कि क्या कह रहे हैं डेफिनेशन में। तो सबसे पहले ESSENTIAL पर, अ, अ, एसेंशियल्स क्या है एक प्रपोजल के लिए, एक OFFER के लिए। तो सबसे पहले OFFER के लिए दो पार्टीज का होना जरूरी है, ठीक है, एक वो जो OFFER करेगी और एक वो जिसको OFFER किया जाएगा।
The person making the proposal और offer is called promiser और ऑफरर। पीछे ओ है, ओ आर। प्रोमिसर जो प्रॉमिस करता है, ऑफरर जो OFFER को दे रहा है, OFFER को कर रहा है, प्रपोजल को बना रहा है, दे रहा है। The person to whom the offer is made, जिसको ये OFFER दी जाती है उसको ऑफरी बोला जाता है, या जो ये पर्सन एक्सेप्ट करता है OFFER को उसको हम प्रोमिसी या एक्सेप्टर भी कह सकते हैं। प्रोमिसर और प्रोमिसी, ऑफरर और ऑफरी, ठीक है, और एक्सेप्टर हो गया। दो पार्टीज होती है, एक ऑफरर होता है, एक ऑफरी होता है, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट आ जाता है, for a valid offer the parties making it must express his willingness to do और नॉट टू डू समथिंग। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक्सप्रेस करना ज़रूरी है, बताना ज़रूरी है इस चीज़ को, उसकी विलिंगनेस को बताना ज़रूरी है। मान लो मैंने कोई चीज़ सेल करनी है, ठीक है, तो मैं जो मेरी विलिंगनेस है, मैं इस, अब मैं मान लो अपनी कार को सेल करना चाहती हूँ, तो जो मेरी विलिंगनेस है जब तक मैं किसी को एक्सप्रेस नहीं करूँगी, बताऊँगी नहीं, तो ये किसी के लिए OFFER नहीं होगा। वो किस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे, नहीं कर पाएँगे। तो एक्सप्रेस करना मस्ट है। There must be expression of willingness to do और not to do something act by the offerer. जो ऑफरर है उसको एक्सप्रेस करना जरूरी है कि मैं आपको ये OFFER कर रहा हूँ, ठीक है, ये मेरी इच्छा है, क्या ये आप काम करोगे? उसकी असेंट लेने के लिए उसको बताना जरूरी होगा, पहले एक्सप्रेस करना जरूरी होगा। एग्जाम्पल में क्या है, A willing to sell is good at a certain price to B. जब वो सेल करना चाहता है, पहली बात तो उसकी विलिंगनेस है, तो उसको वो बताएगा भी बी को कि मैं इस प्राइस के ऊपर करना चाहता हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल और दूसरी क्या दे रखी है, A is willing not to not to dance in a competition if B pays him certain sum of money. अब ये रोक दिया ना, A is not willing to dance in competition, अगर बी ए को पैसे दे देगा तो वो डांस नहीं करेगा। अब रोक भी दिया, एब्सटेन कर दिया, बी ने OFFER दी ए को कि मैं तुम्हें पैसे दूँगा, तुम ये काम नहीं करोगे, तुम ये डांस में पार्टिसिपेट नहीं करोगे, तुम ये कंपटीशन में पार्टिसिपेट नहीं करोगे, एब्सटेन हो गया। जो OFFER है वो पॉजिटिव भी हो सकती है, जो OFFER है वो नेगेटिव भी हो सकती है, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा।
आगे बताएँगे आपको, ये देखो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही हो सकती हैं। Willingness must be expressed with a view to obtain the assent of the other party to whom the offer is made. Willingness जो है आपकी, जो आप एक्सप्रेस कर रहे हो, आपका व्यू, आपका, आप चाहते क्या हो सामने वाली पार्टी की असेंट लेना, ठीक है, सामने वाली पार्टी की असेंट लेना, जिसको OFFER दी जा रही है उसकी असेंट भी लेनी है। तो उसको जब तक आप क्लियरली बताओगे नहीं, एक्सप्रेस नहीं करोगे, तब तक आपको वो असेंट कैसे दे देगा। एग्जाम्पल देखो, where A tells B that he desire to marry by the end of 2019। A ने बी को बताया कि वो 2019 के एंड में मैरिज करना चाहता है। It doesn't constitute an offer of a marriage, offer of marriage by A to B. अब इससे ये तो क्लियर नहीं होता कि जो ए है वो बी से शादी करना चाहता है, बी से मैरिज करना चाहता है, बी को प्रपोज कर रहा है। इससे तो कुछ भी नहीं हुआ। उसने ये कहा कि मैं 2019 के एंड में मैरिज करना चाहता हूँ। किससे करना चाहता है, कुछ भी क्लियर नहीं है। Therefore, to consequence a valid offer, expression of willingness must be made to obtain the assent, acceptance of the other. एक वैलिड OFFER बनाने के लिए एक्सप्रेस करना जरूरी है विलिंगनेस का, उसके बाद सामने वाली पार्टी की असेंट लेना भी जरूरी है जिसको आप OFFER दे रहे हो। अगर ये ए चीज़ ऐड कर देता विल यू मैरी मी, तो ये एक वैलिड OFFER बनाता। उसकी असेंट कब मिलेगी, बी की असेंट कब मिलेगी उसको, जब वो बी को प्रपोज करेगा, ठीक है। तो ये एक्सप्रेस करना जरूरी है और साथ में सामने वाली पार्टी की असेंट भी लेना जरूरी है। जो आपकी OFFER है वो पॉजिटिव भी हो सकती है, वो नेगेटिव भी हो सकती है। Doing is a positive act और not doing is a negative. Doing ये इस काम को करना पॉजिटिव है, नॉट डूइंग इस काम, किसी काम को करने के लिए रोकना, ये एब्सटेंस है, ये रोकना है। नॉट डूइंग ये नेगेटिव OFFER है, ठीक है। Both these acts have the same effect in the eyes of law. दोनों ही सेम इफेक्ट है, दोनों का सेम इफेक्ट है लॉ की नज़रों में। जैसे ए ने अपनी कार सेल करी बी को for 3 lakh, is an act of doing, उसने पॉजिटिव OFFER करी। In case A is an making an offer to B, अगर ए बी को OFFER देता, देता है तो ये क्या है, ए ने बी को OFFER दी तो ये उनकी क्या होगी, पॉजिटिव OFFER होगी। 3 लाख में कार को बेच दिया, एक्ट ऑफ डूइंग है, ठीक है। अब देखते हैं नेगेटिव वाली क्या हो गई। When A ask B they, A ask B after his car meets with an accident with B's scooter not to go to the court. अब ए की जो कार है वो उसका एक्सीडेंट हो गया बी के स्कूटर से। अब बी ने, अ, सॉरी, ए ने उसको OFFER दी बी को कि वो कोर्ट में ना जाए, जितना भी खर्चा होगा, जितना भी डैमेज हुआ है, वो उसको पे कर देगा। ये कौन सी एक्ट, ये कौन सी OFFER होगी? ये नेगेटिव OFFER होगी। It's an act of not doing और एब्सटेंस। ये किसी काम को ना करने के लिए OFFER है, ये एब्सेंस है, ये किसी चीज़ को रोकना है, एब्सटेन है, ठीक है। तो ये होगी आपकी OFFER का मीनिंग। OFFER क्या होती है, OFFER के एसेंशियल्स कौन-कौन से हैं। एसेंशियल्स में सबसे पहले देखो, दो पार्टीज़ का होना ज़रूरी है जो एक दूसरे को OFFER करती है, एक OFFER करती है और दूसरी OFFER को एक्सेप्ट करती है, ठीक है। फिर विलिंगनेस को एक्सप्रेस करना ज़रूरी है, एक्सप्रेस कर दिया, फिर वहाँ पे असेंट लेना भी ज़रूरी है। अब ए ने ये तो बता दिया कि मेरी विलिंगनेस है 2019 में शादी करने की, बता दिया, एक्सप्रेस भी कर दिया, लेकिन असेंट उसको कैसे मिलेगी? जब बी का इसके साथ कोई लिंक होगा, जब वो बी को बोलेगा, जब वो अपना सेंटेंस पूरा करेगा, विल यू मैरी मी, ठीक है। और जो OFFER है वो आपकी पॉजिटिव और एज वेल एज नेगेटिव भी हो सकती है। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं काइंड्स ऑफ OFFER के बारे में। अ, जो हमारे B.Com students हैं, यूनिवर्सिटी students, उनके लिए ये 5 मार्क्स में भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। 5 मार्क्स में उनको आ सकते हैं। Express OFFER, implied OFFER, general OFFER, specific OFFER, इनके भी फर्दर होते हैं काइंड्स। चलो देखो, how to made, to whom made. How to made basis पे दो तरह के OFFER है, एक एक्सप्रेस है और एक इम्पाइल्ड है। एक्सप्रेस जो बोल के बताया जाए, इम्पाइल्ड जो हमारी एक्टिविटीज बताती हो। एक्सप्रेस शब्दों का यू-, यूज़ किया जा रहा है, जहाँ तो बोल के बताया जा रहा है या रिटर्न में बताया जा रहा है, OFFER हो रही है। इम्पाइल्ड हमारी एक्टिविटीज़। फॉर एग्जांपल, हम हाईवे पे जा रहे हैं, मान लो वहाँ पे रेड लाइट हो गई, गाड़ी रुकी, जो छोटे लड़के होते हैं, अ, है ना, वो क्या करते हैं, कार साफ करने लग जाते हैं। कोई बड़े भी होते हैं ना बीच में, वो भी बीच में ही कार का जो होते हैं ना, कार के ऊपर कपड़ा मारने लग जाते हैं, सफाई करने लग जाते हैं। अब वहाँ पे वो लोग OFFER इम्पाइल्ड दे रहे हैं। कार ड्राइवर को पता है कि ये क्यों साफ कर रहा है, क्योंकि इसने पैसे लेने हैं, ठीक है। अगर वो उसको साफ करने के लिए मना नहीं करेगा तो वो उसको पैसे दे जाएगा, अदरवाइज क्लियर ही है कि वो पैसों के लिए ही कर रहे हैं। अब ये क्या हो गया, ये इम्पाइल्ड OFFER हो गया। उसकी एक्टिविटी से, उसके काम से पता चला कि वो क्या चाहता है, वो क्या OFFER कर रहा है, ठीक है। और टू हुम मेड किसको दिया जा रहा है, ये डिपेंड करता है, ठीक है। इसके फर्दर क्लासिफिकेशन है general OFFER and specific OFFER.
An offer can be classified as general offer, specific offer, cross offer, counter offer, standing offer, open, continuing, ये सारे ऑफर्स के बेसिस पे हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। देखो कौन कौन से होते हैं, general, specific, counter, cross and standing. Special offer भी हो गए बीच में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल OFFER के बारे में। जनरल OFFER जो किसी के लिए भी हो, किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए नहीं है, पब्लिक एट लार्ज किया जाता है, उसको जनरल OFFER बोलते हैं। It's an offer made to public at large and hence anyone can accept और do the desired. कोई भी इसको एक्सेप्ट कर सकता है और अपनी इच्छा के अनुसार उसको जो भी टर्म्स होंगे उसको पूरा कर सकता है, OFFER को एक्सेप्ट कर सकता है। Anyone performing the condition of the offer can be considered to have accepted the offer. जो पर्सन अपनी इच्छा अनुसार कंडीशंस को पूरा करेगा OFFER की, माना जाएगा कि उन्होंने OFFER को क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। ये क्या हो गया हमारा जनरल OFFER हो गया। Until the general offer is retraced or withdrawn, it can be accepted by anyone at any time as it's a continuing offer. जब तक ये रीट्रैक्ट नहीं किया जाता, इसको विथड्रॉन नहीं किया जाता, जब तक जिसने ये दिया था वो वापस नहीं ले लेता, तब तक इसको कोई भी एक्सेप्ट कर सकता है, किसी टाइम पे भी एक्सेप्ट कर सकता है। और इसको हम दूसरा क्या कह सकते हैं, कॉन्टिन्यूइंग OFFER कह सकते हैं। यहाँ पे आपको एक केस स्टडी बताया गया है, फेमस केस है। कार्बोलिक स्मोक बॉल कंपनी ने एडवर्टाइज किया काफ़ी सारे न्यूज़पेपर में कि हम हंड्रेड पाउंड्स हैं जो वो रिवॉर्ड देंगे to any person, would be given to any person, किसी भी पर्सन को मिलेगा, who contracted influenza after using the smoke balls produced by the company. जो भी स्मोक बॉल्स प्रोड्यूस करती है कंपनी, अगर इन्फ्लुएंजा के साथ कोई भी पर्सन होता है, इन्फ्लुएंस होता है, ठीक है, तो उसको वो रिवॉर्ड देंगी हंड्रेड पाउंड्स का। ये फ्लू है, फ्लू अगर फ्लू की प्रॉब्लम हो जाती है थ्रॉट वगैरह में, तो अगर कंपनी ने कहा कि अगर होता है तो हम उसको रिवॉर्ड देंगे। एक लोडी, लेडी थी मिसेस, मिसेस क्रेल क्राली, उसने इस स्मोक बॉल्स को यूज़ किया। कंपनी की जैसे डायरेक्शंस थी उसी तरह से उसने OFFER के बेसिस पे, अ, यूज़ किया और उसको इन्फ्लुएंजा हो गया। और वो इसको रिवॉर्ड को क्या कर सकती है, ले सकती है। She could recover the amount as by using the smoke balls she had accepted the offer. उसने OFFER को एक्सेप्ट किया था, उसको वो प्रॉब्लम भी हुई है, तो वो इस अमाउंट को रिकवर कर सकती है। ठीक है, तो ये होती है हमारी जनरल OFFER। जनरल OFFER क्या होती है? पब्लिक एट लार्ज दिया जाता है, जो भी पर्सन अपनी इच्छा अनुसार डिज़ायर्ड के अकॉर्डिंग कंडीशंस को पूरा करता है वो उस OFFER को एक्सेप्ट करता है, ऐसा माना जाता है। और जब तक ये पर, जब तक ये OFFER विदड्रॉ नहीं किया जाता तब तक ये चलता रहता है। कोई भी पर्सन एनी टाइम इसको एक्सेप्ट कर सकता है, इसको कॉन्टिन्यूइंग OFFER भी बोलते हैं। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं स्पेसिफिक OFFER या स्पेशल OFFER के बारे में। स्पेशल किसी स्पेशल पर्सन को ही देना है। Offer is made to a specific or a certain person, it's known as specific person. Specific offer किसी स्पेशल स्पेसिफाइड पर्सन को ही देना है OFFER, तो उसको स्पेशल OFFER या स्पेसिफिक OFFER बोला जाता है। ए ने सेल करनी है अपनी कार बी को एट अ सर्टेन कॉस्ट, ये स्पेसिफिक OFFER है। ठीक है, उसके बाद है हमारा, हमारे पास क्रॉस OFFER। क्रॉस OFFER कौन सी होती है? जब दो पार्टीज इग्नोरेंस के टाइम, इग्नोरेंस के चलते एक दूसरे को OFFER दे देती है, ठीक है, तो उसको कहते हैं हम क्रॉस OFFER। देखते हैं, when two parties exchange identical offers in ignorance at a time of each other's offer, एक दूसरे की OFFER पे ही एक दूसरे को OFFER दे देती है, उसको क्रॉस OFFER बोलते हैं। There is no binding contract in such a case because the offer made by person cannot be constructed as acceptance of the another's offer. Example देखो पहले, फिर बताते हैं। अगर ए ने बी को प्रपोजल दिया to sell his car for rupees two lakh and B without knowing the proposal of A makes an offer to purchase the same car at rupees 2 lakh from A. It's not an acceptance as B was not aware of the proposal made by A. It's only the cross offer, cross proposal. Two persons make the offer to each other. It can't be treated as a mutual acceptance. There is no binding contract in such a case. जब दो पार्टीज इस तरह से एक दूसरे को क्रॉस OFFER कर देती है तो उनकी ये म्यूचुअल एक्सेप्टेंस नहीं होती। तो इस तरह की OFFER में, इस तरह के क्रॉस OFFER में कोई भी CONTRACT बाइंड नहीं होता है। अब ए ने बी को प्रपोजल दिया 2 लाख में उसकी कार को बेचने के लिए, बी को इस चीज़ के बारे में नहीं पता है, या कभी कभी क्या होता है, हम दोनों सेम चीज़ के, दो पर्सन हैं, दोनों सेम चीज़ के ऊपर सोच रहे हैं और दोनों के मुंह में सेम टाइम से सेम वर्ड्स निकलते हैं। कभी कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा, इकट्ठे ही बोल ले, ऐसे हमारे पंजाबी में बोल देते हैं एक साथ बोलना, तो वो हमारी क्या होगी, एक तरह की लाइक एग्जांपल होगी हमारी क्रॉस OFFER की। बी को इसके बारे में नहीं पता है कुछ भी, ठीक है, तो बी ने ऊपर से OFFER दे दिया कि मैं तुम्हारी कार को परचेज करना चाहता हूँ। तो दोनों की जो OFFER हुई वो कौन सी OFFER हुई, वो क्रॉस OFFER हुई। तो ये एक्सेप्टेंस नहीं है क्योंकि बी ने तो अपने ओर से प्रपोजल दे दिया ए को, ठीक है। तो इस तरह की जो एक्सेप्टेंस है म्यूचुअल कंसेप्ट एक्सेप्टेंस नहीं ट्रीट किया जाता। इस तरह के OFFER में कोई भी CONTRACT बाइंड नहीं होता है। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट है काउंटर OFFER। काउंटर OFFER कौन सी होती है? जैसे ए ने कोई OFFER दी, बी ने ऊपर से अपनी OFFER दे दी, तो वो क्या होगी हमारी काउंटर OFFER। जैसे मम्मी लोग करते हैं, दुकानदार ने बोला कि इतने का मैंने देना है, ट्वेल्व हंड्रेड की मैंने चीज़ देनी है आपको, मम्मी बोले ना मैं तो वन थाउजेंड ही दूंगी, तो ये वाली कौन सी OFFER होगी हमारी, काउंटर OFFER हो गई, ठीक है। पहले वाली OFFER ख़त्म हो गई और नई OFFER चल रही है अभी। काउंटर OFFER क्या होती है? When the offeree offers to qualify the acceptance of the offer subject to the modification and variations in the terms of the original offer. Original offer में कुछ वेरिएशंस, कुछ चेंजेस और मॉडिफिकेशंस हो जाएं तो उसको हम काउंटर OFFER बोलते हैं। Counter offer amounts to the rejection of original offer. Counter offer के साथ हमारी जो ओरिजिनल OFFER होती है वो रिजेक्ट हो जाती है। इसको हम कंडीशनल एक्सेप्टेंस भी कह सकते हैं कि सामने वाला पर्सन एक्सेप्ट तो कर रहा है लेकिन अपनी कंडीशंस पे कर रहा है, ठीक है। उसने अपनी ओर से ही सेलर को क्या दे दिया, OFFER दे दिया, तो उसको हम बोलते हैं counter offer. A offers to sell his plot to B for rupees two, rupees ten lakh. B agrees to buy it for rupees eight lakh. A ने OFFER दिया टेन लाख में प्लॉट सेल करने का, लेकिन बी ने बाय कितने का करना है, एट लाख का। इसको हम काउंटर OFFER बोलते हैं। जो ए ने OFFER दी थी वो तो टर्मिनेट हो गई, वो तो ख़त्म हो गई। If later on B agrees to buy the plot for rupees ten lakh, A may refuse. अगर बाद में ए एग्री करता है चलो मैं ले लूँगा, तो बाद में ए भी रिफ्यूज़ कर सकता है, ठीक है।
अब कह रहा है वो मैं नहीं दूँगा टेन लाख में, अब मैं तो ट्वेल्व में दूँगा। तो ये होगी हमारी काउंटर OFFER, जब आपकी ओरिजिनल OFFER ख़त्म हो जाती है पूरी तरह से। नेक्स्ट आ जाती है हमारे पास स्टैंडिंग OFFER, जिसको हम कॉन्टिन्यूइंग और ओपन OFFER भी बोलते हैं। An offer which is allowed to remain op-, open for the acceptance over the period of time. It's known as standing or continuing or open offer. Tenders that are invited for the supply of goods is a kind of a standing offer. जब तक एक्सेप्टेंस नहीं हो जाती तब तक ये ओपन ही रहती है। इसको हम स्टैंडिंग OFFER या कॉन्टिन्यूइंग OFFER या ओपन OFFER बोलते हैं। I hope kinds of offer आपको अच्छी तरह से क्लियर होंगे। अब हम आगे बात कर लेते हैं essentials of a valid offer. Valid offer के लिए कौन-कौन से एसेंशियल्स हैं, ठीक है। तो जो हमने पहले करा था वो क्या था, essentials ऑफ अ प्रपोजल। अब बात कर रहे हैं वैलिड OFFER के बारे में। वैलिड OFFER के लिए क्या होना चाहिए? सबसे पहले पार्टीज कैपेबल होनी चाहिए लीगल रिलेशन क्रिएट करने के लिए, मस्ट है लीगल रिलेशन के लिए कैपेबल होनी चाहिए। आपकी जो OFFER है, सामने वाली का जो एक्सेप्टेंस है, ये offer and acceptance giving rise to a legal relationship. Legal relationship का होना जरूरी है। कोई भी सोशल, अ, जो आपका, अ, रिलेशन होगा, सोशल CONTRACT होगा, उसको आप कोर्ट में नहीं लेके जा सकते। लीगल रिलेशन होना जरूरी है। If the offer doesn't intend to give rise to the legal consequences and creating the legal relations, it is not considered as a valid offer in the eye of law. अगर ये आपकी इंटेंशन नहीं है या दोनों के बीच में जो offer and acceptance हो रही है उसके साथ आपका लीगल रिलेशन नहीं बन रहा है, तो ये कानून की नज़रों में वैलिड OFFER नहीं होगी। Social invitation, even if it is accepted, doesn't create a legal relation because it's not so intended, क्योंकि आपकी इंटेंशन ही नहीं है। ए ने बी को एज अ फ्रेंड, फ्रेंड है दोनों, अपने घर पे डिनर पे इनवाइट किया और बी, ए ने OFFER को एक्सेप्ट भी कर लिया, ठीक है, तो वो अगर वहाँ पे नहीं पहुँच पाता है तो ये स्यू नहीं किया जा सकता, कोर्ट में नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि आप दोनों के बीच में लीगल रिलेशन नहीं है, ये आपका सोशल मैटर है, सोशल इनविटेशन है आपका, ठीक है। लीगल रिलेशन क्रिएट करना जरूरी है, इंटेंशन होनी चाहिए, कैपेबिलिटी होनी चाहिए। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। It must be certain, defined, not vague. ये क्लियर होना चाहिए दोनों पार्टीज में, जैसा बताया गया है वैसा होना चाहिए।
If the terms of an offer are vague or indefined, its acceptance can't be create the contractual relationship. अगर आपका जो OFFER है वो वेग है, वो इनडिफाइंड है, क्लियर नहीं है, एक्सेप्टेंस चाहे आपको मिल गई है लेकिन आपके बीच में कंट्रैक्चुअल रिलेशनशिप क्रिएट नहीं हो सकता। Where A offers to sell B 100 quintals of oil, there is nothing whatever to show what kind of oil. कौन सा ऑयल आप बेचना चाहते हो भैया, यहाँ पे कुछ भी क्लियर नहीं है। तो ये जो आपकी OFFER है वो वैलिड OFFER नहीं होगी, वैलिड CONTRACT नहीं बनाएगी। Offer is not capable of being accepted for the want of certainty. ये कैपेबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे सर्टन नहीं है, निश्चित नहीं है कि आप कौन सा ऑयल भेजोगे, कौन सी क्वालिटी है, ये वेग है, हम, हमें डाउट है, हमें क्लियर ही नहीं है, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा। आगे बात कर रहे हैं, it must be communicated to the offeree. Offeree को कम्युनिकेट करना जरूरी है, वेरी मच इंपॉर्टेंट। एक्सप्रेस करना जरूरी है, कम्युनिकेट करना जरूरी है जिसको आप OFFER दे रहे हो, तभी तो वो एक्सेप्ट करेगा, अदरवाइज वो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। An offer to be complete must be communicated to the person to whom it is made. Otherwise, there can no acceptance of it. Otherwise, इसकी कोई एक्सेप्टेंस ही नहीं होगी। Unless an offer is communicated, there can no acceptance by it. जब तक ये कम्युनिकेट नहीं करेंगे तब तक ये एक्सेप्टेंस नहीं होगी। An offer, an acceptance of an offer in ignorance of the offer is not acceptance, acceptance and doesn't confer any right on the acceptor. किसी भी तरह के राइट को कॉन्फर नहीं करता है जब तक आपको पता नहीं है, जब तक आप उसको कम्युनिकेट नहीं करते हो। ठीक है, बहुत ही फेमस केस है ये लालमन शुक्ला और गौरीदत्त के बीच में। गौरीदत्त जो कि, अ, अ, जो कि लालमन को, जो उसका सर्वेंट है, उसको अपना नेफ्यू जो है, मिसिंग नेफ्यू को ट्रेस करने के लिए भेजता है और पीछे से उसको ये, ये अनाउंस कर देता है कि कोई भी पर्सन जो उसके नेफ्यू को ढूंढ के लेके आएगा उसको, अ, इतनी अमाउंट का रिवॉर्ड मिलेगा। अब जो लालमन था उसका सर्वेंट, उसको वो लड़का मिल जाता है, ठीक है, पर उसको इस अनाउंसमेंट के बारे में नहीं पता क्योंकि उसके पीछे से हुई है, इग्नोरेंट है वो, अनाउंसमेंट के बारे में नहीं पता। जब वो वापस आता है लड़के को लेके, उसको पता चलता है, तब पता चलता है कि मुझे अब रिवॉर्ड मिल सकता है क्योंकि इन्होंने एडवर्टाइज किया था, अनाउंस किया था, तो वो क्लेम करता है।
क्लेम करता है लेकिन उसको क्लेम मिलता नहीं है। Held he was not entitled to the reward as he didn't know the offer, क्योंकि उस टाइम पे वो तो प्रेजेंट ही नहीं था, उसको OFFER का पता ही नहीं था, OFFER उसके साथ कम्युनिकेट नहीं हुआ है, वो तो अपनी जो वो जॉब करता है ड्यूरिंग जॉब वो निकल ही गया था वहाँ से लेने के लिए, लड़के को ढूँढने के लिए, तो उसको OFFER के बारे में कुछ नहीं पता, तो उसको कोई भी क्लेम नहीं मिल सकता है। ठीक है, I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। It must be made with a view to obtaining the assent of the other party. Next है कि अदर पार्टी की असेंट लेनी है, ये आपका व्यू है, आप लेना चाहते हो। फोर्थ पॉइंट है ये हमारा, ये थर्ड था, ये फोर्थ है। Offer must be made with a view to obtaining the assent of the other party addressed and not merely with a view to disclosing the intention of making the offer. सिर्फ OFFER को बताना आप, आपकी अटेंशन नहीं है, OFFER को डिस्क्लोज करना आपकी इंटेंशन नहीं है, आप सामने वाले की असेंट भी लेना चाहते हो, ये जरूरी है, ठीक है, एक वैलिड CONTRACT के लिए। इट मे बी कंडीशनल, ये हो सकता है कि कंडीशनल हो, सामने वाला पार्टी है जो एक्सेप्टेंस जो है वो कंडीशन, कंडीशन बेसिस पे करे, ठीक है। ऑफरर ने जो है वो पेमेंट के लिए, अ, R T G C, R T G S और एन ई एफ टी के बारे में बोल दिया कि पेमेंट मैं इनके थ्रू लूँगा, तो जो ऑफरी है उसको OFFER को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। Will have to accept all the terms. ये OFFER नहीं है, सॉरी, ये टर्म्स है कि पेमेंट किसके थ्रू होगी। ये जो टर्म्स हैं OFFER के, अ, वो एक्सेप्ट करेगा, otherwise the contract will be treated as invalid. Terms को पूरा करना है जो आपकी कंडीशन, कन-, जिसको हम, अ, कंडीशनल भी कह सकते हैं, सारी कंडीशंस को, सारे टर्म्स को पूरा करना जरूरी, जरूरी है, अदरवाइज आपका जो CONTRACT है वो इनवैलिड माना जाएगा। An offer can be subject to any terms and condition by the offerer. Offerer के द्वारा कोई भी टर्म एंड कंडीशन रखी जा सकती है जिसको उसने एक्सेप्ट करना है, ठीक है। Offer should not contain a term the non-compliances which would amount to the acceptance. Okay, इसमें आपको क्या बताया गया है कि आपका जो OFFER है वो इस तरह का नहीं होना चाहिए, कोई इस तरह की कंडीशन नहीं होनी चाहिए कि अगर आपका रिप्लाई नहीं आया तो हम समझ लेंगे कि आपने OFFER को एक्सेप्ट कर लिया। अब देखो एग्जाम्पल में क्या है हमारे पास, A proposes B to purchase his Android mobile for rupees 5000 and if no reply by him in a week, it would be assumed that B had accepted the proposal. A ने प्रपोजल दिया कि पाँच हज़ार में मेरा मोबाइल रख लो, परचेज कर लो, अगर तुमने वन वीक के बीच में रिप्लाई नहीं किया तो मैं समझ लूँगा कि तुमने मोबाइल लेना है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनाता आपको, आपने अपनी ओर से नहीं मान लेना कि अब तक तो उसकी हाँ ही होगी, ठीक है। One can't say that if the acceptance is not communicated by certain time the offer would be considered as accepted. मतलब आपकी जो एक्सेप्टेंस अगर आपने कम्युनिकेट नहीं करी, इतने समय तक नहीं बताया, तो हम उसको OFFER को एक्सेप्टेड मानेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है OFFER may be इधर स्पेसिफिक और जनरल। OFFER आपकी स्पेसिफिक भी हो सकती है और जनरल भी हो सकती है, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। उसके बाद जो OFFER है एक्सप्रेस भी हो सकती है और इम्पाइल्ड भी हो सकती हैं। OFFER बाय वर्ड है जो वो आपकी एक्सप्रेस है, बाय एक्टिविटीज़ है जो वो बाय इम्पाइल्ड है। यही एग्जाम्पल आ गई। A boy starts cleaning the car as it stops on the traffic signal without being asked to do so. उसने पूछा थोड़ी है, उसने ऐसे स्टार्ट कर दिया क्लीन करना। तो उसके जो एक्टिविटीज़ हैं वहाँ से हमें पता चलेगा कि ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि इसको कुछ पेमेंट दी जाए, तो ये इम्पाइल्ड OFFER हो गई, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर होगा। तो थोड़ा सा हमारा टॉपिक पेंडिंग है जिसको हम हमारी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो लेसन्स अच्छे लगते हैं, लेसन्स को लाइक ज़रूर कीजिए, Share ज़रूर कीजिए और हमें सपोर्ट करते रहिए। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपके सपोर्ट की, आपकी हेल्प की। God bless you all. चलो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट क्लास में। Thank you students. Lessons को लाइक करना, Share करना मत भूलिएगा। Thank you.